सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक स्मॉल कैप chemical share के बारे में जो कि कंसिस्टेंसी के साथ ग्रो कर रहा है और कंपनी की शेयर्स लास्ट सितंबर क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 324 करोड़ से एकदम से 700 करोड़ हुई और कंपनी का प्रॉफिट 25 करोड़ से 130 करोड़ हुआ। गाइस, आपके पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक्स ऐसे भी होंगे जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे होंगे और आपके बाकी जो अच्छे रिटर्न्स बनाकर शेयर दे रहे हैं उनके जो रिटर्न्स हैं उनको भी नेगेटिव में ले जा रहे होंगे। तो हमें अपने पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक्स ऐसे भी ऐड करके ज़रूर रखने हैं, दो तीन या चार, जो आपके जो स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं और उसको मैनेज करके आपके पोर्टफोलियो को लगातार ग्रो करते रहें। क्योंकि दोस्तों 100% एक्यूरेसी के साथ कोई बंदा ऐसे शेयर बाय नहीं कर सकता जो मान लीजिए आपने 10 शेयर बाय किए तो 10 के 10 शेयर आपके पोर्टफोलियो में अच्छा परफॉर्म करें, तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता किसी के साथ भी। लेकिन हमें पॉसिबिलिटी इस चीज़ की ज़्यादा बढ़ानी है कि हमारे मान लीजिए 10 शेयर है तो उसमें से अगर 4 शेयर या फिर 6 शेयर ना चलें तो 4 शेयर वो जो बचे हैं वो आपके पोर्टफोलियो की बाकी रिस्क को मैनेज करें और आपको अच्छा प्रॉफिटेबल पोर्टफोलियो बनाते बनाकर रखें। सो गाइज, इस वीडियो में आपको एक chemical का ऐसा ही शेयर बताने जा रहा हूं जो कंपनी लगातार ग्रो कर रही है और अपने इन्वेस्टर्स को अच्छा प्रॉफिट बनाकर दे रही है। कंपनी बहुत अच्छी है, कंपनी के प्रोडक्ट्स एवरग्रीन है, लगातार हर मौसम में हर सीजन में यूज होने वाले हैं। सो गाइज, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को वेट कर रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को अभी प्रेस कर लेना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। मैं आपको बता दूं गाइस, इस शेयर में इस ये एक ऐसा शेयर है जो अकेला 5 शेयर के बराबर आपको रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो R O C R O company का काफ़ी अच्छा है। सबसे अच्छी बात क्या है, कंपनी अभी भी अंडर वैल्यूड है। अच्छा खासा रिटर्न्स बनाकर देने के बाद भी कंपनी बहुत ही सस्ते प्राइस पर अंडर वैल्यूड देखने को मिल रही है। यहाँ पर एफ आई वालों की काफ़ी अच्छी खासी होल्डिंग है। इस बात को हमेशा याद रखना, नोट करके रख लेना इस चीज़ को कि जो शेयर अच्छा परफॉर्म कर रहा होगा वहाँ पर एफ आई आई और डी आई वाले ज़रूर मिलेंगे और हो सके तो अपनी होल्डिंग बढ़ाते ही रहते हैं वो, लेकिन बेचने की कोई गलती नहीं करता। यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है, 48% की। डेट 473 करोड़ का है, लेकिन कंपनी के पास 472 करोड़ का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। लाइबिलिटीज़ कम है, लेकिन कंपनी के पास एसेट्स काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पर लाइबिलिटीज़ कम ही होनी चाहिए किसी भी कंपनी के पास। गाइस, हम इसके बाद कंपनी के प्रोडक्ट्स भी देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो इंडस्ट्री का पी चौबीस है, जबकि स्टॉक का पी तेरह है। तो अभी भी शेयर काफ़ी अंडर वैल्यूड देखने को मिल रहा है। डेट कंपनी के पास है, लेकिन इसका डेट टू इक्विटी रेशियो एक से कम है, तो इसलिए हमें इसको रिस्क फ्री मान सकते हैं। डेट है लेकिन बहुत कम है, हम ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी अपने एसेट से काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न्स भी जनरेट कर पा रही है। और कैश की बात करें तो डेढ़ सौ करोड़ का कंपनी कैश भी लेकर के बैठी हुई है। अच्छा, हम कंपनी की शेयर्स की बात करें गाइस, तो कंपनी की शेयर्स में बहुत ही शानदार कंसिस्टेंसी देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, मार्च क्वार्टर में इसकी सेल्स 208 करोड़ थी जो कि 309 करोड़ हो गई। जून क्वार्टर में 345 करोड़ से चार करोड़ हो गई। सितंबर क्वार्टर में 324 से 700 करोड़। तो इस तरीके से यहाँ पर कंसिस्टेंसी के साथ कंपनी की सेल्स में ग्रोथ देखने को मिल रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी लगातार इंक्रीज कर रहा है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी काफ़ी अच्छे से इंक्रीज कर रहा है। माइनस टू हुआ करता था जो कि अभी छब्बीस परसेंट पर पहुँच चुका है। तो ये कुछ काफ़ी ये कुछ वजह हैं जिसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर कंपनी ग्रो कर रही है। अब इसका नेट प्रॉफिट भी देखोगे तो सितंबर क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो 25 करोड़ से इस चीज़, इसका जो नेट प्रॉफिट है डायरेक्ट 130 करोड़ हो गया। और आप एक चीज़ और नोटिस कर लो, यहाँ पर ईपीएस देखोगे आप तो कंसिस्टेंसी के साथ ग्रो करके ईपीएस चौवन पॉइंट नाइन जीरो पहुँच चुका है। तो किसी भी कंपनी का ईपीएस कंसिस्टेंसी के साथ ग्रो कर रहा है तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ मानी जाती है। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ, स्टॉक का सीएजीआर और आरओई काफ़ी अच्छे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं गाइस। यहाँ पर हम बात करें कंपनी के पास कैश फ्लो की, तो कंपनी के पास कैश फ्लो पहले था दस करोड़ का, लेकिन अभी माइनस में है, ये घटता बढ़ता रहता है ये तो किसी भी कंपनी का। और यहाँ पर हम देखेंगे गाइस कंपनी के पास जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, यहाँ पर हम देखेंगे प्रमोटर्स की होल्डिंग पाँच परसेंट से सीधा कितनी हो चुकी है, धीमे धीमे बढ़ा करके forty eight percent. Definitely guys, definitely जो कंपनी अच्छी होती है वहाँ पर एफ I I और डी I I वाले या फिर प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग कंसिस्टेंसी के साथ इंक्रीज करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर डी I I वालों ने जीरो परसेंट होल्डिंग थी जो कि अभी टू पॉइंट फाइव सेवन कर रखी है। यहाँ पर आप गाइस आपने प्रमोटर्स की होल्डिंग देखी ली होगी, दिसंबर क्वार्टर में भी इन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है forty eight point two seven two zero. इसी क्वार्टर में भी उन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है और एफ I I वालों ने भी अपनी होल्डिंग उठाई है, यहाँ पर देख सकते हो आप। तो यहाँ पर अभी भी एफ I I वाले मतलब निकलने का नाम नहीं ले रहे हैं, मतलब मौका मार दे रहे हैं वो, मतलब हम ये कह सकते हैं वो अभी भी इस शेयर को बेचने का नाम नहीं ले रहे हैं। आशीष कचोलिया भी इस शेयर के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं, दो क्वार्टर से अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। पहले तो बिल्कुल नहीं थी, जीरो थी, इन्होंने फिर 1.46 किया, अब 2.25% किया। तो उन्होंने देखो इनको पता है कि कोई शेयर अभी भी अंडर वैल्यूड है। दोस्तों मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ बेस्ट एग्रो लाइफ। गाइस ये एक ऐसा शेयर है जो आपके पांच शेयरों के बराबर अकेला रिटर्न्स देख बनाकर दे सकता है और दे भी रहा है। गाइस इस शेयर की जो खास बात है वो ये है कि कंपनी बहुत ही जल्दी से तेज़ी से ग्रो कर रही है। यहाँ पर आप देखोगे is a leading is a leading agrochemicals manufacturer in India and is among the top पंद्रह agrochemicals companies in the country. पूरे देश में टॉप पंद्रह कंट्रीज में कंपनी ये जो है अपना नाम मतलब लाती है, मतलब आती है उसमें। And it is one of the fastest growing manufacturer of technical formulation intermediates and public health products. देखो क्या क्या बनाती है? Technical formulation, intermediates and public health products, best agro Agrochem product private limited was, ये यहाँ पर बता रहा है 2018 में इसका ये हुआ था, इसका स्टार्टिंग हुई थी। तो यहाँ पर it offer more than 70 formulation. देखो इसके पास क्या है, 70 फॉर्मुलेशन है। ये इस कंपनी को ज़्यादा स्पेसिफिक बनाता है यहाँ पे, जो कि अलग-अलग टाइप्स के फॉर्मुलेशन यहाँ पर रखती है। Insecticides, fungicide, herbicides and plant growth regular which are developed from active ingredients manufactured in house as part of P to P setup. Best agro Agrolife caters to several blue chip corporates. तो ये स-, ये बोल रहा है कि ये कंपनी जो है ब्लू चिप कॉर्पोरेट्स, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उनको भी सर्व करती है यहाँ पर, ठीक है। अ, यहाँ पर जो है कंपनी का प्राइस भी देख सकते हो आप, तेरह सौ चौदह रुपये है और मार्केट कैप इकतीस सौ छः करोड़ रुपये है। तो यहाँ पर गाइस कंपनी की अगर हम प्रोडक्ट्स की बात कर लें तो यहाँ पर आपने देखा ही था कि कंपनी अलग-अलग सत्तर टाइप्स के फॉर्मुलेशन रखती है और फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी है। कंपनी जो केमिकल्स बनाती है वो एग्री केमिकल्स और पब्लिक हेल्थ के प्रोडक्ट्स भी बनाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस कंपनी के प्रोडक्ट्स भी अगर यहाँ पर दिखा रखे हैं तो हम वो देखेंगे एक बार। कंपनी का प्रोडक्ट्स हमेशा डिमांड में रहने वाला है क्योंकि एग्रीकल्चर एक ऐसा सेक्टर है गाइस जिसके कई सारे शेयरों ने अच्छा खासा रिटर्न्स बनाकर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो herbicide, insecticide, fungicides, plants growth के लिए प्रोडक्ट्स बनाती है। कुछ अलग-अलग टाइप्स के प्रोडक्ट्स हैं गाइस। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करनी पड़ेगी कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं ना, अपने देश में एग्रीकल्चर बहुत बड़े पैमाने पर अब एक बड़ा सेक्टर है और फार्मिंग बड़े पैमाने पर की जाती है। अच्छा, ये कोई सा भी मौसम हो, हर मौसम में अलग-अलग टाइप्स की फसलें उगाई जाती हैं। तो अब आपको पता है कि आजकल मौसम और एटमॉस्फेयर ऐसा हो गया है हमारी कंट्री का, या फिर आप ये समझो कि बढ़ती हुई पॉपुलेशन की वजह से, या फिर जो क्या बोलते हैं उसको, टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है अपने अर्थ पे जो भी है। तो आजकल फसलों में क्या है पता है, ये कीड़े मकोड़े और डिसीज़ वगैरह बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। तो उसके लिए आजकल ये समझो फार्मिंग करना बहुत ज़्यादा सिंपल नहीं रह गया है। बहुत ज़्यादा इनमें ये चीज़ यूज़ की जाते हैं ये प्रोडक्ट्स जो है केमिकल्स, इनके बिना आजकल फसल नहीं की जा सकती। पहले कभी टाइम ऐसा था कि शुद्ध वातावरण था, शुद्ध पानी था। अब तो ये जो केमिकल्स देते हैं ना, जो खाद देते हैं, वो ठीक है फ़िलहाल के लिए अच्छा काम करते हैं, लेकिन आने कुछ, कुछ टाइम बाद वही एक दूसरे के लिए मतलब, मतलब ख़राब हो जाता है। आप जैसे कि आप इस चीज़ को ऐसे ले सकते हो, देखो अ, शायद मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ तो जैसे कि अ, जो दवाइयाँ होती हैं, मेडिसिन्स, अगर आपने सुना होगा तो ज़्यादा हम यूज़ करते हैं तो हमारे लिए वही ख़राब हो जाती हैं, हमारी बॉडी के लिए वो सही नहीं रहती, नुकसानदायक होती है। तो आजकल इनके बिना एक तो दिक्कत ये है कि फसल हो नहीं सकती और उनको यूज़ करते हैं तो वो कहीं ना कहीं आग लॉन्ग टर्म में उसके साइड इफेक्ट ही देखने को मिलता है।
तो हम ये नहीं कहना चाह रहे हैं कि ये प्रोडक्ट्स गलत हैं, क्योंकि एक तरह का हम कह सकते हैं कि इनके बिना फसल करना आजकल बिल्कुल ही मतलब नामुमकिन सा हो गया है। जो लोग फार्मिंग से बिलोंग करते हैं उनको शायद पता होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। सो आप इतना समझ लीजिए कि इस ये जो प्रोडक्ट्स हैं इनके बिना फार्मिंग करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है और ये बहुत ही यूजेबल प्रोडक्ट्स हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। तो आप ये तो बेफिक्र रहिए इस चीज़ से कि कंपनी के प्रोडक्ट्स कैसे हैं। हमें मेन चीज़ फोकस करना है कि कंपनी के प्रोडक्ट्स कैसे हैं, और प्रोडक्ट्स तो ऐसे हैं कि हमेशा यूज होने वाले हैं और इनके बिना फार्मिंग होना असंभव है, ठीक है। सो फार्मिंग एक बड़ी इंडस्ट्री है और हमेशा ये प्रोडक्ट्स यूज होने वाले हैं। लॉकडाउन भले भले ही लग गया था, लेकिन लॉकडाउन में भी फसलें कर रहे थे लोग बाग। तो प्रोडक्ट्स की तरफ से आपको बेफिक्र रहना है। गाइस एक बार हम इस कंपनी का रिटर्न्स की बात करें तो लगातार अपनी होल्डिंग बढ़ाते ही जा रहे हैं। हम यहाँ पर रिटर्न्स की बात करें गाइस तो आप देख सकते हो कंपनी में रिटर्न्स की काफ़ी अच्छी खासी प्रोफाइल बना बनी हुई है यहाँ पे। आ, मैं इसका एक वन ईयर का चार्ट ओपन करूँ तो देखो एक साल में कंपनी ने उन्नीस परसेंट का रिटर्न दिया है और पाँच साल में कंपनी ने चौंतीस हज़ार चार सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न्स बनाकर दिया है गाइस। मैं यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट ओपन करता हूँ तो 2016 से कंपनी ने अब तक 8270 परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है। कंपनी में थोड़ा सा उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि कंपनी अभी छोटी ही है, ज़्यादा बड़ी कंपनी नहीं है। तो आप अगर आप इस चीज़ को मेंटेन कर सकते हो तो देखो आप इसको बाय कर सकते हो, लेकिन फाइनली शेयर ऊपर ही जा रहा है। आप देख सकते हो फाइनली शेयर ऊपर ही जा रहा है। और कुछ की शेयर ऐसे होते हैं जिन्हें हमें खरीद कर भूल जाना चाहिए। कुछ लोग बोलते हैं ना कि खरीद के भूल जाओ, उन्हीं में से ये एक शेयर है। अपने पोर्टफोलियो में पचास सौ शेयर अभी बाय करो और भूल जाओ, और हमेशा हर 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 गिरावट में, हर डिप में अपने शेयर्स को, अपने पोर्टफोलियो को एवरेज करते रहो इस शेयर की तरफ से, ठीक है। सो गाइस chemical के शेयर हैं यहाँ पर। ये आप ये सोचोगे कि चौंतीस हज़ार परसेंट का रिटर्न बाकी दे दिया या फिर आठ हज़ार परसेंट का, ये कुछ नहीं है। chemical share, share के लिए एक लाख परसेंट का रिटर्न्स भी कुछ भी नहीं होता है। सो मैं तो ये कहूँगा कि रादर जिन लोगों के पास ये शेयर है गाइस, आप बहुत लकी हो कि आपने पहले बाय कर रखा है और मौके का फ़ायदा उठाते रहिएगा। जैसे कि शेयर में भी यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, एक साल में कंपनी ने कोई खास रिटर्न नहीं दिया है। यहाँ से शेयर जो है आपको दिख रहा होगा सत्रह सौ से अभी ये जो है तेरह सौ आ गया है। तो आपके लिए मौका है ऐड करने का, आप और ऐड कर सकते हो, लेकिन गाइस लंबे समय के लिए ही बाय करना है शेयर को। जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं वो बाय भी कर सकते हैं, लेकिन लंबे समय के लिए कंसीडर करके चलना है शेयर को। और बाय करने से पहले एक बार अपने लेवल पर रिसर्च जरूर कर लेना, तभी बाय करना। और कमेंट्स करके जरूर बताना किसके पास कितने शेयर हैं और किस प्राइस पर हैं, ताकि कुछ डिस्कस भी हो जाएगा गाइस। सो।